अलिवूर्ट फिल्म के सबसे चोचिट किरदार आयरन मैन की तर्च पर वारणसी में एक छात्र ने एक ऐसा मॉडल तयार किया है जुना सिर्फ पॉडर पर हमारे सैनिकों की रक्षा करेगा बलकि दुश्मन के खेमे में घुसकर मार भी सकता है इस सूट की खास्यत यह है कि इससे आटोमेटिक गन को एक साथ चलाया जा सकता है यहीं नहीं इससे वाट्सेप और फेस्बुक से भी ऑपरेट किया जा सकता है अब पाकिस्तान में खुसकर मारेगा आयरन मैन आतंकी भी हो जाएं सावधान देशी आइरन मैन से कोई पच नहीं सकता पीट पर वार करने वालों को मुह तोड जवाब देगा शरीर पर परस्ती गोलियां और पल भर में ही दुश्मर के चक्के छुडाने को तयार यह देशी आइरन मैन है यह कोई हॉलिवुड की फिल्म आइरन मैन का करदार नहीं है लेकिन कारना में आइरन मैन से कम भी नहीं अब ज़रा देशी आइरन मैन के सूट को देखिए इसका सूट लोहे का बना है और इसके सूट में ही आटोमेटिक गन लगी है इन गनों से दुश्मन को पल भर में ही ठेर किया जा सकता है और इन गनों की खासियत ये है कि इन से चारों और वायर किया जा सकता है और इसके सूट पर गोली का भी कोई असर नहीं होता इस मौडल की खासियत है कि लोहे से बने सूट पर गोलियों का असर नहीं होगा और इसमें चारों तरफ लगी आटोमेटिक गन्स से जवान गोलियां चला सकता है श्याम चौरसिया ने बताए कि सूट को इंटरनेट के सहरे सोचल मीडिया से कंट्रोल किया जा सकता है अगर सेना के जवान चाहें तो इस मौडल को कई हिस्सों में अलग-अलग सेट किया जा सकता है और ओफिस में बैठ कर फेस्बुक या वाट्सअप से कंट्रोल करते हुए दुश्मन पर हमला भी किया जा सकता है हमने दू-तीन साल पहले फेस्बुक आप्टेट मशीन गन बनाया था तो उसी बेस पर हमने फेस्बुक और वाट्सअप का जो सिस्टम है उसको हमने सूट से अटेज बिकिया है आइरन मैन के सूट को बनारस के श्याम च्रसिया ने बनाया है उनका बच्चपन का सपना देश के लिए कुछ करना है ऐसे में श्याम ने ऐसे कई डिवाइस और मॉडल बनाए जिनसे हमारे देश के जवानों की रक्षा हो सकती है और जबानों को दुश्मन से लड़ने में मदद भी मिलेगी मॉडल का आइडिया हॉलिवुड की आइरन मैन जैसी फिल्मों से लिया गया बनाने का आइडिया क्योंकि हमने आइरन मैन मूवी में इस तरह के सूट हम लोग देखते हैं तो यह एक प्रोटो टाइप मॉडल अभी हमने बनाया है कि यह आप जैसे देख रहे हैं जो चलता फिता यह फैर भी करता है और इसको आप सोचल मेडिया या इंटरनेट के थूँ भी कही से भी दूर से भी हॉबिट कर सकते हैं इस मॉडल को बनाने में तेर्ड महीने का वक्त लगा और करीब 25,000 रुप्यों का खर्च आया श्याम चौरसिया ने बताए कि मॉडल की जानकारी पी-एमों को भेजी गई है ताकि पी-एम या रक्षा मंत्राले इसे संग्यार में ले अब यह एक प्रोटो टाइप मॉडल है जैसे आप देखें टीन और बहुत सारे जो कबाल के पार्ट से उसको हमने इकटा करके इसको बनाया है और मेरी जो इच्छा ही है कि इस तरह की चीज़े हमारे देश में ही नहीं बलकि सभी कंटी में होनी चाहिए जिससे की आतंगवादियों का सामना किया जा सके सिफ रहे करके और आतंगवाद का जो समस्या प्रॉब्लम है वो हमारे देश का ही नहीं बलकि वर्ल का प्रॉब्लम है श्याम चरसिया का बनाए गया सूट सेना के जवानों के लिए वर्दान साबिच हो सकता है अगर सेना के पास इस तरह का सूट होगा तो जवान असानी से तुश्मनों से नेपच सकेंगे